बोलो, और अगर मेरा वक्त बरबाद कर रहे हो तो जानते हो ये चर्ष शहर के बीचों बीच क्यों है ये बुजर्गों का फैसला था ता कि सब लोग इश्वर के करीब रह सके मुझे अच्छा लगा, विश्वासों की समान था तुम सोच रही हो कि तुम मेरे दिमाग में क्यों नहीं जांक सकती कभी-कभी ये मुश्किल होगे है पर तेर सबेर हर इंसान की असलित सामने आ ही जावे है जरूर आ जाती होगी पर तुम्हें इंसान से ज़्यादा किसी और चीज़ की सरुवत है इसलिए तुमने स्टाक को छड़े ले जाने दी मनने उमीद तो ना थी पर मैंने स्टार्क का डर देखा था मनने पता था कि छड़ी उसे काबो करके बरबाद कर देगी सभी वो चीज़ बनाते हैं जिससे बजाते हैं अमन के रखवाले जंग के अथियार बनाते हैं गुस्पैठी एवेंजर्स बनाते हैं और लोग बनाते हैं अपने से छोटे लोग बच्चे मुझे सही शब्द नहीं मिल रहा था बच्चे उनकी चकर लेनी के लिए ताकि हो जाये उनका अंत क्या तुम इसी वास्ते आये हो अवेंजर्स ने मारने मैं दुनिया को बचाने आया हूँ और हाँ उसके लिए भी हम फॉरण यहां से चल देंगे एहन काम शुरू करने के लिए हमें एक चीज की सरुरत होगी यो सब तो मैं ही मेरे पास जो है वो अवेंजर्स के बास कभी नहीं होगा वो बेतार है बेमेर है स्टार्क उन्हें आपस में लड़वा रहा है और अब तुम उनके दिमाग में खुश जाओगी उड़को हर कोई मारना नहीं चाहता तो उनको शहीद कर दो सब्र के स्रुवत है पूरी तस्वीर देखने की ना देखनी मुझे पुरी तस्वीर मेरे पास मेरी बोटो है और मैं तो उसी को देख हूँ हार रोज तुम्हारे माला बंबारी में आहिव Pr sole डकार्ड नहीं सिर्प पूरी तस्वीर पेडर्स प्रश में छेद कर दिया, बहुत बड़ा मम्मी पापा तो भीतरी किर गए और देखते ही देखते पूरी बिल्डिंग किरने लगी मैने इसका हाथ पकड़ा पलंकनी चछप गया में और तब ही दूसरा बम गिरा पर वो ना बटा वहीं कि मल्बे में पढ़ा रहा हुआ हमारे चेहरों से तीन फिट दूर और बम की एक तरब एक नाम लिख्या था स्टार्क दो दुनों तक फशे रहा हुँ खुद को बचाने की हर कोशिश पर इंटों के जरा से हिलने पर मने खयाल आता था कि अब ये भटेगा हम दो दुनों तक टोनी के हाथों मरण का इंदिजार करते रहे मन ने पताया वह कैसे है मुझे हैरानी होती थी कि इस तकरती प्रोग्राम में से सिर्फ तुम दोनों क्यों बच गए अब नहीं होती हम सब ठीक कर देंगे तुम और मैं उसे घायर कर सकते हैं पर तुम ओने चीर के राक्टोगी अन्दर्थे